नमस्कार दोस्तो मैं हुआ मेत अन्ड आप देख रहे हैं इस्टाले जमित इस्टड़ी पांट तो दोस्तो आज की ए वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपोर्टेंट होने वाली है जो फार्मेसिक के स्टुडेंट हैं क्योंकि दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने आप देखेंगे तो वीडियो को शुरू से लाश्ट तक जरूर देखिएगा अगर चैनल पर नहीं हो तो प्लेज चैनल को सब्सक्राब करके बैल आकन प्रेस कर दीजिए इससे हमारी हर एक वीडियो के अपडेट सबसे पहले आम तक पहुंच सके और वीडियो को ज्याद संबंदि जानकारी बनाने की बिधि जो सरकारी निकाय के अधिकार छेत्र में प्रकाशत होती है यही की किताब है तो दोस्तों अब देखते हैं कि हमार hardware की होती अब हम इंडियन फार्मकोपिया के बारे में कुछ पढ़ेंगे तो सबसे पहले हम जानेंगे कि इंडियन फार्मकोपिया कब प्रिकाशित हुई थी भारत का पहला अधिकारिक फार्मकोपिया 1868 में प्रिकाशित हुआ जिसे एड़ड जॉन बारिंग द्वारा संपादित किया गया था 1948 में भारत सरकार ने भारत में फार्मकोपिया तयार करने के लिए एक भारतिय फार्मकोपिया समीति नियुक्त की इस समीति की कारिकाल पांच साल था यानि इस समीति का कारिकाल कितना था पांच साल था डॉक्टर बी एन गोस की अध्यचता में भारतिये फार्मकोपिया समीति में ने 1955 में IP यानि इंडिन फार्मकोपिया का पहला संस्क्रण प्रकासित किया था 1901 में भारत सरकार के संस्क्रण के रूप में प्रकासित हुआ 1946 में भारत सरकार ने सर आर एन चौपड़ा की अध्यचेता में एक सूची जारी की जिससे भारती फार्मकोपियल सूची समीति के रूप में जना जाता है इसके साथ इसाथ आजादी से पहले के दिनों में भारत में ब्रिटिस फार्माकोपिया का इस्तेमाल किया जाता था। सायुक्त राज का पहला राष्टे सूत्र 1888 में सामने आया।